नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल में आज हम सोयवीन की बैज्ञानिक खेती कैंसे करें उसके बारे में चर्चा करेंगे तो आईए सिरू करते हैं सोयवीन में होने वाली सबसे पहले हम सच सिक्रियाएं देखेंगे तो खेत की तैयारी कैसे करें तो कम से कम तीन साल में एक बार खेत की गहरी जुताई लगवख 20-30 सेंटिमीटर करें और मिट्टी को गर्मी की धूप लगने के लिए खुला छोड़ दें जिससे क्या होगा कि तेज धूप के कारण जो खर्पदबार हैं कीट ब्यादियां है वह पोशन का जो प्रवंदन है उसमें हमें साहता मिलेगी साथ ही साथ में क्या होता है कि बर्षात के पानी को मिट्टी में इखटा करने में भी शुबदा होती है बर्षा की शुरुवात होने पर सोयवीन की बौनी के लिए खेत की तैयारी के लिए कल्टीविटर को विप्रीद दिसामल दो बार चलाएं और बार में पाटा लगा कर खेत को समतल करें यदि खर्पदवार प्रबंदन के लिए बौनी पूर्व खर्पदवार ना सकता राय फिलूरालिन उप्योग करना हो तो इस समय उसका चलकाप कर भूमी में अच्छी तरीगे से मिला दें ध्याल रहे कि इनके उप्योग के समय भूमी में नमी हो और बौनी के कई दिन पहले या सूखे खेत में इनका प्रियोग ना करें अगर आपको अच्छी लग रही हो किसान भाईयो तो आप हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें